हेलो औरिवन स्वागत आप सभी का माई एक्जाम यूट्यूब चैनल पर तो आज फीडियो में मैथ का इंपोर्टेंट टोपिक करेंगे जो है SINCI यानि कि साधारन ब्याज और चक्रवर्थी भ्याज ठीक है अगर आप पहली बार देख रहे हैं चैनल को आपको बता दो हम क्या करेंगे आपके मैथ हैं रीजनिंग की ट्रिक करेंगे ठीक है जितने भी आपके जबरदस्त कोशन है सभी की हम ट्रिक की हर्फ से करेंगे तो इस चैनल को भी जरू सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो स्टार्ट करते हैं आज की यूड़ में हम करेंगे SINCI सबसे प सभी कोई पता होगा PRT और 100 होता है और amount क्या होता है आपका मिसरधन यानि की आपका जो मूलधन है उसमें यदि ब्याज जोड दिया जाए तो आपका क्या हो जाएगा मिसरधन यानि की amount ठीक है अब जैसे अब मैं आपको एक चीज बोलता हूं कि 10% ब्याज पर किसी से 10% साधायन ब्याज पर 3 साल के लिए ठीक है कितने साल के लिए 3 साल के लिए तो 3 साल बाद आप उसे कितनी रासी वापिस करेंगे विद मूलधन ठीक है principle amount के साथ आप देखिए 10% ब्याज पर लिए आपने 100 रुपे तो यह 100 रुपे क्या हो गया आपका मूलधन हो गया या इतना लगा पी आर यानिकी दस टी यानिकी तीन साल और हंड्रेट आपने इस फोर्मले में रख दी है सभी के सभी तो 100 से 100 किट्रेगा यानिकी कितना हो गया 30 रुपे आपका साधायन ब्याज लग गया तो 100 रुपे तो आप दो गे ही दोगे साथ में 30 रुपे भी उसको वापिस करोगे तो टोटल जो अमाउंट आप उसको दोगे क्या दोगे पी प्लस एससाई यानि की 130 रुपे आप उसको वापिस दोगे ठीक है तो यह बात साधायन ब्याज की तो मतलब क्या है सिंपल भासा में आप समझते हैं जो 10% ब्याज है यह आपका वार्शिक है यानि कि 3 साल के लिए लिया आपने तो आप फूर्मुले की वज़ाए साधायन एक चीज़ और बोल सकते थे पहले साल का 10 दूसरे साल का 10 तीसरे साल का 10 तीनो साल बराबर रहता है आपका साधायन ब्याज जो होता है वो सेम रहता है तीनो साल का तो तीनो साल क्या होगा 10-10 तो तीसरे साल भी 10 उरुपे तो total कितने उरुपे ब्याज दोगे आप 30 उरुपे इस भासा में भी कह सकते हो यह पिछ पर्सेंटेज की बात करिए तो simple आप क्या कर दोगे add कर दोगे जितने भी साल है और 30% आ गया 3 साल का तो 100 का 30% कितना होगा 30 उरुपे तो यह बात थी simple interest की य यानि कि 5 साल होगा तो आप simply कर दोगे 5 गुना 10 यानि कि 50% 10 साल का होगा तो simply add कर दोगे 10 गुना 10 यानि कि 100 तो दस साल में वो राशी क्या हो जाएगी दुग नहीं हो जाएगी तो यह थी बात साधायन ब्याज की ठीक है एक सिंपल से समझते है फिर हम कोशन की तरफ बढ़ेंगे ऐसा ही समझ में आ गया अब हम बात करते है यदि यही ब्याज आपका चक्रवर्दी ब्याज होता तो आपका चक्रवर्दी ब्याज के case में जो ci का होता है amount क्या होता है a is equal to p 1 plus r over 100 इसकी power ठीक है amount का formula ये होता है तो ci कैसे आएगा आपका amount क्या होगा वही p plus ci यानि कि p में ऐसा ही जोड़ा p में हापर ci जोड़ा तो ci आपका कैसे आएगा amount में से आप क्या गताएंगे p तो ये आपके ci के formula है आपको याद अखना है तो अब हम बात करते हैं कि यही आगर आप 100 रुपे 10% चकरवर्दी ब्याज की दर्चे लेते 3 साल के लिए तो आपको कितना ब्याज देना होता है ठीक है आप समझते हैं देखना खुदी देखना फरक क्या आएगा कितना ब्याज देना होता है यानि कि amount निकालो सबसे पहले formula से p कितना लिया आपने 100 के लिया 1 प्लस r कितना है यहाँ पर 10% सेम ब्याज पर लिया है कितने साल के लिए 3 साल के लिए तो t कितना हो जाएगा 3 तो 1 0 से 1 0 काटो तो यह क्या हो जाएगा 100 तो इस का एल्सियम लोगे 1 प्लस 1 बटा 10 तो यह कितना हो जाएगा 11 बटे 10 इस का cube करोगे आप ठीक है तो यहाँ से आप amount निकालोगे तो यह क्या हो जाएगा 100 गोना 121 गोना 11 लिख लो इसको और निचे वालोगे लिख लो 100 गोना 10 ठीक है 1000 होगा 10 का cube तो आपने 100 गोना 10 लिख लिया ताकि आपका यह कट जाए 2 0 से 2 0 यह क्या हो जाएगा आपका 121 को 11 से गोना करोगे 1 3 3 1 बटे 10 तो 133.1 आपका कितना आगया amount आगया 133.1 अब आपको निकालना है कितना CI लगा तो CI कैसे निकाल लोगे तो इस amount में से principal घटा दोगे आप principal कितना था 100 रुपे तो यदि आपको CI निकालना है तो 133.1 में से 100 माइनस करोगे तो कितना ब्यास दिया आपने 33.1 रुपया ठीक है यानि कि आपने सादार्ण ब्यास पर लिये तो आपने कितना ब्यास दिया 30 यदि आप सकरवर्दी ब्यास पर लेते हैं तो आप कितना ब्यास देंगे उसको 33.1 यानि कि 3.1 रुपे आपने ज्यादा दिया ठीक है इसको नो डाउन कर लिया आपने इसको नो डाउन कर लीजिए फिर देखते हैं अब इसको सिंपल भासा में समझते हैं ठीक है डिफ्रेंस समझ में आ गया 130 रुपे और ये 33.1 अब ये कैसे आया आप देखना सिंपल समझते हैं C.I. का फंटा होता क्या है और S.I. माली जी आपने 100 रुपे लिये थे 10% ब्याज की दर्शे 3 साल के लिए तो आप इसको कैसे बोल सकते हो 10% का मतलब क्या है 3 साल है पहला साल दूसरा साल 100 का 10% कितना होगा यानि की 1 बटा 10 यानि की 10 रुपे 100 का कितना होगा 10 रुपे होगा तो आप देखिए पहले साल 10 दूसरे साल 10 तीसरे साल भी 10 यही तो हमने बात की थी सादार्ण ब्याज के केस में 10-10-10 यानि की जो सादार्ण ब्याज होता है हर साल बराबर रहता है ठीक है इस ब्याज पर भी ब्याज लगेगा और कितना लगेगा 10 परसेंट है तो 10 परसेंट 10 रुपे का कितना हो जाएगा 10 परसेंट इसका कितना हो जाएगा एक रुपा ठीक है अब जैसे ही आप तीसरे साल जाएंगे इस पर तो ब्याज लगेगा ही लगेगा इस पर भी लगेगा और इस पर भी लगेगा ठीक है ब्याज पर ब्याज लगेगा तो ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा आप देखेंगे 10 अब 10 ये 20 था ठीक है तो 20 का 10 परसेंट कितना हो जाएगा 2 रूपे इन दोनों पर तो लगेगा ही लगेगा और जो ये एक्स्ट्रा ब्याज आया था इस पर भी 10% लगेगा और ये कितना हो जाएगा 0.1 तो 1 का 10% कितना होगा 1 बटा 10 यानि की 0.1 ये समझ में आ गया 0.1 अब आप देखेंगे ये जो value आई इसका दुगणा होगी सिंपल समझने के लिए जब question करेंगे आपको ये काम आएगा अब ये क्या है आपका 3-9 साल का ब्याज है 3-9 साल का ब्याज है ये जो उपर वाली line है ये तो आपको देगी साधान ब्याज कितना देगी 30 उर्पे जो हमने basic formula से क्या था और इन सभी को आप add करोगे 10-20-30 और एक 3 और एक ये 33.1 ये आपको total क्या देगा चकरवर्दी प्याज 33.1 जो हमने निकाला था basic formula से यानि कि आप इस formula से चलेंगे आप SI भी निकाल लेंगे और CI भी निकाल लेंगे और दोनों का अंतर निकालना है आपको तो इस उपर वाली total में से इस उपर वाली line को घठा दोगे तो ये जो वाली line है ये निच्चे वाली तो ये क्या है आपका 3.8 तो ये क्या देगा आपका CI और SI के बीच में difference ठीक है ये simple funda था आपका CI में लगता है आपका ब्याज पर ब्याज या फिर आप एक तरीके से और निकाल सकते हैं आप सभी ने एक formula पढ़ा होगा x plus y plus x y over 100 यानि कि ब्याज पर ब्याज लगता है 10% है ठीक है तो ये आपका आएगा 2 साल का फिर ये 2 साल का आएगा उसको फिर दुबारा से आप 10% जो तीसरे साल का उससे add करेंगे तो आपका क्या जाएगा CI ठीक है तो समझाने के लिए था आप सभी को समझ में आ गया होगा SI और CI में क्या difference होता है ठीक है अब हम question करते हैं देखेंगे question जो पूछे जाते हैं ये आपका basic method है बिल्कुल important method है इस method से आप चलेंगे तो सभी के सभी आपके question हो जाएगे अगर आप पहली बार आप देख रहे हैं इस वाली method को यदि आप एक से दो बार देखेंगे स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा मुश्किल लगेगा बाद में आपको clear हो जाएगा क्या है एक धनरासी है अपने आपका वो दुगना हो जाती है चार साल में ठीक है कोई धनरासी अपने आपका क्या हो जाती है दुगना हो जाती है चार साल में, तो वो पाँच गुना कितने साल में होगी, ठीक है, दुगना हो जाती है, चार साल में, तो पाँच गुना कितने साल में होगी, ठीक है, इस तरह का कुछन आपका भूत पुछा जाता, तो कैसे करेंगे आप, तो हम माल लेते हैं, जो पी था, यानि कि मूल धन ह जो रासी है वो एक रुपे है ठीक है एक रुपा माल लेते हैं आप कुछ भी माल दस रुपे माल लो ये दुगना हो जाती है यानि कि यह जो रासी है पांच गुना कितने साल में होगी यही तो उसने पुछा है अब आप देखिए यहां से आपका जो SI है साधान ब्याज का केस है यह क्योंकि अगर आपको कुछ ना गीवन हो तो आप साधान ही मान कर चलेंगे यह गीवन होगा तो आप CI अगर पॉस्चन होगा तो आपको गीवन होगा चक्करवर्दी प्याज नहीं तो आप साधान से चलेंगे यानि कि साधान ब्याज इस पर कितना लगा एक रूपा ठीक है अब सिंपल फंडा से लते हैं एक कुछ रासी थी जीरो साल में प्रेजेंट में वह प्रेजेंट में कितनी थी वह एक साल अब वो दुगना हो जाती है चार साल में ठीक है इस तरह से कोशन करेंगे तो आप सभी कोशन आप कर लेंगे अपने बहुती सिंपल मैथड है इस से सिंपल कुछ नहीं है कुछ वच्छे बोलते हैं सर कोशन हमें फोर्मुले से करवाईए यदि आप इस मैथड से चलेंग बात बताइए मुझे यह क्या है साल है और यह रासिया है ठीक है तो यह आप देखेंगे इन दोनों का गैब निकाल लो इन दोनों का अंतर देख लो इनका अंतर कितना है एक इनका अंतर कितना है चार तो साधान ब्याज के केस में जो अंतर आया उसको एड करते चले जाओ और जितना पुछा है वहां तक चुप हो जाओगे ठीक है एक इसमें दुबार एड़ करेंगे तीन एक इसमें एड़ करेंगे चार एक इसमें एड़ करेंगे पांच तो पांच गुना पुछिए तो दुगना होगी चार साल में तो पांच गुना होगी कितने साल में ठीक है तो आपके पास ये रास ही आ गई कि 5 गुना हो जाएगी वो कितने साल में? 16 साल में कितने साल में? 16 साल में यदि आपसे पूछता 4 गुना होगी तो आपका अंसर होता 12 यदि वो पूछता 3 गुना होगी तो आपका अंसर होगा 8 साल में ठीक है दुगना होगी चार साल में ठीक है तो very basic question था ये और very important question था आपका ये पूछा जाता है ठीक है very very important है अब next question करते हैं हम no down कर लिया सभी ने next question है एक आदमी के पास एक आदमी उधार देता है 60,000 रुपे एक आदमी क्या करता है 60,000 रुपे उधार देता है और वो क्या करता है इस 60,000 का आदा हिस्सा तो 5% पर देता है कुछ हिस्सा 5% पर देता है और जो rest है बाकी का जो हिस्सा है 4% ब्याज पर देता है ठीक है एक आदमी के पास 60,000 रुपे हैं वो इसका कुछ हिस्सा देता है 5% ब्याज पर और कुछ बाकी का जो हिस्सा देता है 4% ब्याज पर देता है साधान ब्याज पर ठीक है उसके बाद इसको कितना मिलता है तो आपको बताना है कि चार परसेंट ब्याज पर उसने कितनी रासी दी कितना अमाउंट उसने दिया तो इस तरह के गोशन आपको जब मिले तो आप क्या करेंगे Mixer and Alligation से करेंगे कैसे कि कुछ रासी है उसके पास तो इस रासी का कुछ हिसा तो उसने 5% पर दे दिया और बाकी का हिसा 4% पर दे दिया तो उसके पास जो टोटल ब्याज आया 2560 तो आपको बताना है 4% पर उसने जो राशी दी थी, वो कितनी दी थी, आप दोनों निकाल लेंगे, आप देखिए, हम माल लेते हैं अब इस स्टार्टिंग में, जो 60,000 उपे हैं उसने, वो सारे के सारे उसने कितने पर दे दिये, 4% पर, इसको भूल जाओ, जो 60,000 सारे कितने पर दे दिये, 4% पर, तो कितना ब्याज आएगा, 60,000 का 4%, 4% का मतलब 4,100 यानिकी, 1 बटा 25, तो 1 बटा 25 आएगा, जो कितना होगा, 2500 यानिकी, 24,100 रुपे, यदि वो सारी की सारी रासी 4% पर देता है तो उसके पास ब्याज कितना आएगा 2400 अब वो मैं माल लूँ अब सारी की सारी रासी वो 5% पर देता है ठीक है सारी की सारी रासी वो 5% पर देता है तो ब्याज कितना आएगा तीन हजा, ठीक है, साथ हजार का 5%, यानि कि 5 बटे 100 करोगे आप, साथ हजार का, तो जो जियों से 2-0 तो ये कितना आजएगा, ठीक है एक बार आप मानलो, सारी रासी उसने 5% पर दे दी, एक बार मानलो, सारी रासी 4% पर दे दी 4% पर दी तो ब्याज इतना 5% पर दी तो तब इतना लेकिन और आल ब्याज उसको मिलता कितना है क्योंकि आदी रासी वो इतने पर देता है और आदी रासी इतने पर देता है कुछ-कुछ हमें नहीं पता हो कितनी देता है तो टोटल यानि कि टोटल जो आता है इंट्रेस्ट उसका जो हम लिखते हैं बीच में मिक्सर एलिगेशन में आप शिख चुके हैं जो वैल्य यहाँ पर आती है वो टोटल अमाउंट से जो रासी आती है वो आए कि 2560 अब यह जो रासी इन दोनों के बीच में लाई करनी चाहिए देखी 2400 और 3000 के बीच में लाई करता है 2560 यह दिन नहीं लाई करेगा तो आपने कहीं न कहीं गलती करी है ठीक है तो यानि कि यह आपका interest था तो यह भी आपको interest ही लिखना है यहाँ पर और यहाँ पर भी interest ही लिखना है और यह राशी आपको आरपार माइनस करके क्या देगी आपको राशी देगी amount ठीक है अब 2560 में से 2400 माइनस करेंगे तो कितना हैगा 160 अब 3000 में से 2560 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 26,440 ठीक है तो यह राशी आगई आपके पास 440 और आपका 160 ठीक है अब इसको काट दो एक जिरो से एक जिरो 4 से काटोगे 4,11 तो यानि कि जो 4% पर राशी दी वो कितनी है 11,5% पर जो राशी दी वो कितनी है 4 तो इन दोनों का टोटल कितना है 11 और 4 15 हमारे कोडिंग जो राशी आई वो कितनी है 15 लेकिन गिवन कितनी है 60,000 तो इस 15 को 60,000 बनाओगे तो कैसे 4,000 से गुना करना पड़ेगा अब इसको 4,000 से गुना किया है तो जिसकी राशी पुछी है 4% वाली पुछी है तो इसको भी 4,000 से गुना कर दो तो कितनी आ जाएगी 44,000 रुपे उसने दिये है 4% पर ठीक है सबसे simple method है इस तरह के question करने का ये यदि वो पूछता 5% पर कितनी राशी दी है टोटल राशी थी उसने जो दी थी ठीक है जब भी आपका इस तरह का question आए कि कुछ राशी है कुछ राशी का कुछ हिस्सा 4% पर बाकी का 5% पर तो टोटल व्याज उसको इतना मिलता है तो आप mixer and allegation से question करेंगे ठीक है note down कर दीजिए next question देखते है next question है in how many years will a sum of money double itself at the rate of 5% time पूछ है कि कितने साल में कोई राशी क्या हो जाएगी दुगना हो जाएगी अपने आपका 12% ब्याज की दर से ठीक है कुछ amount था पी हमें नहीं पता ये राशी अपने आपका क्या हो जाएगी double हो जाएगी double का मतलब यानि कि मूल धन क्या हो जाएगा दुगना हो जाएगा ओ मिसर धन क्या हो जाएगा दुगना हो जाएगा साइका है दो तरीके से कर सकते हैं तो सिंपल अभी मैंने बताया था एक है तो जीरो समय में ठीक है यहां पर आप देखिए आप क्या करेंगे तो दुगना हो जाती है यानि कि दुगना यहां पर आपको टाइम नहीं पता यह आपको निकालना ठीक है तो अब आप क्या कितने समय में यह आपको निकालना है तो आपको फूरूला पता है एस चाहिए पी आर टी ओर हंडर्डड आपने पी मानना है मुलधन आर कितना है बारा ती आपने निकालना है ओवर हंडर्ड तो सिंपल इंट्रेस्ट कितना हैगा तो simple interest क्या होता है A is equal to P plus Si A आपका कितना है दुगना है P मानना है तो कितना है दुगना है तो P plus Si तो Si हाँ से कितना आ गया P ठीक है या फिर आप इसको ये भी मान सकते थे यदि आपने P 1 मान लिया तो ये 2 हो जाएगा यानि कि दुगना होगा तो साधान ब्याज हाँ से कितना आएगा A है P आपका 1 है तो Si हाँ से कितना आएगा 1 ठीक है जैसे आप चाहें वैसे कर सकते हैं तो ये आपका कितना आएगा P या फिर 1 तो P से P कटेगा तो यानि कि टाइम आपको निकालना है तो 100 बटे 12 ठीक है टाइम कितना आएगा 100 बटे 12 4 से काटोगे 4, 25, 4 ती है ठीक है 25 बटे 3 यदि इसको आगे सोल करना है तो कैसे करेंगे 3, 8 पे जाएगा 1 8 से ही 1 बटा 3 यदि इसको भी आगे सोल करना है इसको भी महिनों में निकालना है तो 1 बटा 3 को 60 से गुना करोगे तो ये कितना हो जाएगा 20 यानि कि 8 साल 12 महिने ठीक है 8 साल सोरी 60 से नहीं 12 महिने होते है मैंने मिनिट वाला लगा दिया है आपर एक बटा 3 को करोगे आप महिने में तो ये आएगा 4 महिने ठीक है 8 साल 4 महिने ठीक है आगे सोल करोगे यदि ये आपको option मिले answer तो ये ये मिले तो ये नहीं तो ये मिलेगा तो ये तीनों में से कोई भी answer मिल सकता है तो इस तरह से आप question करेंगे no down कीजिए next question करते है next question क्या है the ratio of p and the amount जो ratio है मूल धन का और मिशर धन का p और a जो अनुपाथ है वो कितना है एक साल का दस रेशो बारा ठीक है p और a आपका ratio given है then the rate of interest आपको निकालना है क्या होगा यदि एक साल टाइम है ठीक है उसने क्या बोला है एक साल का जो p और a जो अनुपाथ है वो 10 अनुपात 12 है तो rate of interest आपको बताना है ठीक है तो कैसे करेंगे जो भी ratio given है उसी को आप माल लो P 10 है और A आपका कितना है 12 है तो SI कितना आजाएगा A में से आप P गटाएंगे यानि की 2 है जो उसने दे रखा वो ही हमने माल लिया P और A तो आप जाएंगे formula से SI PRT over 100 अब P कितना मालना है आपने 10 R आपने निकालना है time कितना है एक साल का अनुपात है और ये नीचे 100 और SI कितना आया है 2 तो 10 से 1 0 कटेगी ठीक है ये 10 यहाँ पर गुना होगा तो rate कितना आजाएगा 20% जो अनुपात उसने दिया था वही हमने क्या मान ली रासी मान ली की यही amount है और यही क्या है प्रिंसिपल है तो आपको कुछ नहीं करना direct formula में पूट करनी है ठीक है नोट डाउन कीजिए फिर next question करते हैं तो यह question सभी के सभी important है आपके exam में आए भी question है SI के इसी तरह के question आपके पुछे जाते हैं यदि आपको वीडियो पसंद आ ली तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिए next question है क्या है 12,000 रुपे है तो उसको इस तरह से भाग किया जाता है 12,000 रुपे is divided into two parts such that the simple interest on the first part ठीक है दो भाग में विवाजित किया जाता है पहला और दूसरा ठीक है 12,000 रुपे को विवाजित कर दिया पहले और दूसरे भाग में उसके बाद बोलता है इस तरह से विवाजित किया जाता है कि पहले भाग पर 3 साल का 12% की ब्याज से जो ब्याज है वो बराबर है किसके जो द दूसरे पार्ट पर सड़े च्यार साल में 16% की दर्से जो ब्याज है ठीक है उसने बोला है 12,000 पर डिवाइड कर दिये दो भाग में पहले भाग पर जो ब्याज आएगा 3 साल के लिए 12% वार्षिक ब्याज की दर्से वो बराबर है जो दूसरे भाग पर आएगा सड़े चार साल में 16% ब्याज की दर से तो आपको बताना है कि कितने अनुपात में वो divide किये गए है P1 और P2 पहला और दूसरा भाग किस रेशों में आपके divide किये गए है तो इस तरह से आपको निकालना है जब कभी भी आपको simple interest same हो आप एक बाद बताइए मुझे SI आपका है PRT over 100 ठीक है PRT over 100 ये हम माल लेते हैं P1, P2, T1 ये बराबर है P2, R2, T2 बटे 100 ठीक है simple interest same है पहले और दूसरे का तो दोनों की राशी आपने equal रख दी तो 100 से 100 ठीक है आप एक बात बताइए तो P1 और P2 का रेशो क्या आएगा P1 और P2 का रेशो क्या आएगा P1, P2 इदर आ गया ये उदर चले जाएगा यानि की R2, R1, T1 यानि की जो P1 है universally proportional है किसके? R और T के ठीक है simple funda समझ में आ गया जब कभी भी आपका साधायंड भ्याद सेम हो तो P1 और P2 क्या होंगे universally proportional होंगे या फिर कहें हम P1 और P2 का जो अनुपात होगा किसके इक्वल होगा R1, T1 और R2 है तो R2, T2 ठीक है? एक बटे R1, T1 और एक बटे R2, T2 निकाल लो तो यह क्या दे देगा आपको P1 और P2 यह आप यहाँ से देख चुके हैं कैसे आया ठीक है? तो पहला जो ब्याज है, वो कितना है 12% है, टाइम कितना है 3, 7 तो यानि कि 12 गुना 3 कितना हो जाएगा 1, 36 बरातिया, 36 अब यह 4 से ही 1, 2 है तो 4 दूनी 8 है, 9 बटे 2 आप इसको लिख लोगे ठीक है, 9 बटा 2 साथ तो 8 टू क्या है, आपका 16 है और T2 कितना है, 9 बटे 2 तो यह कटेगा 8 और 8 निम 72 आएगा ठीक है, क्या आएगा? 22 यानि कि 1 बटा बहतर अब जो भी रेसो आप fraction में नहीं रखते हैं आप इसको fraction से अटाना है तो इनके LCM से आप क्या कर दोगे? गुना यानि कि भैतर से आप गुना करेंगे तो यह कितना आजाएगा 2 और यह कितना आजाएगा 8 जो रासिया है, कितने अनुपात में आपने divide करी थी? दो अनुपात एक में यही उसने पूछा था ठीक है? कितने अनुपात में? दो अनुपात एक में 12,000 रुपे की रासिया आपने कितने अनुपात में divide करी? दो अनुपात एक में यदि यहाँ पर वो आगे पूछता कि पहला जो है और दूसरा जो है आप बताईए अब टोटल कितना है? 2 रेक, 3 टोटल कितना है? 2 रेक, 3 लेकिन था कितना? 12,000 तो 3 को 12,000 बनाना है तो 4,000 से गुणा करेंगे तो 12,000 तो पहली रासी और दूसरी रासी क्या आजाएगी? इनको भी 4,000 से गुणा कर दो चार दुनी 8 हजार को आठ हजार और चार हजार में विभाजित किया है ताकि जो ब्याज है इस दर्से और इस दर्से दोनों का सेम आई very very important question है इसको आप star mark कर लेना ये question आपका भूत बार पुछा गया है exam में ठीक है इसको आप क्या करोगे star mark करोगे इस question को next question करते है नोट डाउन कर लिया होगा सभी ने next question क्या है a sum of money becomes 460 in 3 साल ठीक है एक रासी है वो 460 हो जाती है 3 साल में ठीक है उसके बाद 500 रुपे हो जाती है वो 5 साल में वही रासी ठीक है तो find the sum of rate of interest तो आपको क्या बताना है तो वो रासी बतानी है और rate of interest बताना है कि ब्याज की दर क्या है ठीक है कोई रासी 460 हो जाती है 3 साल में और वो 500 हो जाती है 5 साल में तो आपको वो रासी बतानी है और ब्याज आपको बताना है क्या होगा ठीक है तो कैसे करेंगे इस तरह का question solution करते हैं हम माल नेते हैं वो रासी थी P, ठीक है, तो ये कितना हो गई, 460 हो गई, कितने साल में, 3 साल में, ठीक है, और यही रासी क्या हो गई, 500 हो गई, कितने साल में, 5 साल में, ठीक है, ये रासी 500 हो गई, पांच में, और 460 हो गई, 3 साल में, अब आप एक बात बताएए यहां से यहां जाने में कितना टाइम लगा उसको 5-3, 2 साल यही तो लगा होगा, 5 साल है, यह 3 साल है, तो 2 साल में कितनी बढ़ी वो तो 2 साल में 460-500 हो गई, यानि कि 40 उरुपे बढ़ गई ठीक है, सिंपल फंडा है, दूसरी में से पहली माइनेस कर दो टाइम आ गया और अमाउंट आ गया, यानि कि 2 साल में वो कितनी बढ़ी है वो आपकी 40, 2 साल में 40 बढ़ी है, तो 1 साल में कितनी बढ़ी होगी 20 रुपे एक साल में कितनी बड़ी होगी भाग कर दो आदा कर दो सादायन ब्याज का यही तो फंडा है सेम होता है सभी का अब आप एक बात बताईए मुझे जो रासी थी यह 3 साल में 460 हुई है यानि कि ब्याज लगके ही तो हुई होगी इस पे जो अमाउंट है P पलस SI ठीक है यह जो P था यह SI जुड़कर ही तो 460 हुई है तो 3 साल में कितना ब्याज लगा होगा इसमें तो 1 साल में 20 लगा है तो 3 साल में कितना लगा होगा 60 रुपे तो 3 से गुना कर दो ठीक है 60 रुपे ही तो लगा होगा आप पहले तो हमने 2 साल का निकाल लिया 500 हुई थी 460 से 500 जाने में 40 है एक साल का निकाल लिया अब यह देखो आप 3 साल में वो 460 हुई है तो 3 साल में कितना ब्याज लगा है 60 तो इसमें 60 तो ब्याज एड है तो P कितना एड होगा तो P होगा इसमें 400 plus 60 तो तबी तो ये रासी होई होगी add होके तो ये amount होगा 400 plus 60 तो यानि कि हमें पता चल गया P कितना था 400 रुपे इससे निकालोगे आप इससे भी आ जाएगा 5 साल में कितनी हुई है 500 तो 5 साल में कितना भ्याज लगा होगा 5 साल में कितना लगा हुगा इसको 5 से गुणा करो 100 ठीक है तो 5 साल में 100 ब्याज लगके ये 500 हुई है तो 500 में से 100 गटा तो तो रासी कितनी आएगी 400 ठीक है क्योंकि जो amount होता है वो क्या होता है P plus SI 100 ब्याज लगा है रासी 500 हो गई थी यानि कि amount हुआ तो ये कितना होना चाहिए 400 किसी से भी निकाल लो यदि आपको एक साल का पता लग गया तो एक तो उसने पुछा था sum तो वो रासी कितनी थी 400 रुपे अब दूसरा question उसने पुछा है rate of interest तो rate of interest आप कैसे निकालते है PRT over 100 P कितना है 400 rate निकालना है time एक साल है निच्चे 100 है एक साल में कितना ब्याद आया 20 रुपे ये आप निकाल चुके है काट दो 4 और ये 4 पंजे 20 तो rate कितना आ गया 5% ठीक है rate कितना आ गया 5% और रासी कितनी आ गई 400 रुपे ठीक है समझ आ गया सभी को तो ये आपके सभी के सभी important question है exam point of view से ठीक है अब हम SI के कुछ CI के कुछ question करते है important CI के question करते है कुछ अब CI का पहला question हम वही करते है जो हमने SI में किया था कोई रासी दुगना हो जाती है ठीक है पहला question करते हैं CI का एक जो रासी है वो दुगना हो जाती है चार साल में तो आठ गुना होगी कितने साल में चकरवर्दी ब्याल्ज की दर से एक रासी है वो क्या हो जाती है दुगने चार साल में SI में भी हमने कोई गुना हो जाएगी वो कितने साल में कितने साल में होगी वो आठ गुना कैसे करेंगे वही present में वो एक थी जीरो टाइम present का मतलब जीरो टाइम अभी कोई रासी एक है जीरो समय में अभी हम जो करते हैं जैसे हमने age के question आपको कराये थे present को हम क्या मानते हैं जीरो टाइम मांगते हैं तो दुगनी हो गई चार साल में तो दुगनी का मतलब एक का दुगना दो कितने साल में चार साल में ठीक है तो आठ गुना होगी कितने साल में तो SI में हमने क्या किया था इसका gap निकाला था और इसका gap निकाला था दीरोचार का चा, इसका एक और वो add करते गए थे, ठीक है साधा अण ब्याज का case में लेकिन CI के gap में आप ऐसा नहीं करेंगे तो CI में क्या करेंगे ये रासी इसका कितना गुना होई है दो गुना, क्योंकि ब्याज पर ब्याज लगता है CI में, ठीक है तो यहाँ पर आप gap add करेंगे टाइम में, वो इधर जो multiply factor है उसको add करेंगे ये आपको सिरफ ध्यान करना है SI में ये वाला और CI में ये वाला तो सेम है gap add करना है, लेकिन इधर वाला, जो amount में आप करेंगे, CI में आप multiply करेंगे, ना कि difference को add करेंगे तो ये दो गुना हुआ है, यानि कि multiply किया है, तो आगे गुना दो करोगे, तो कितनी हो जाएगी, 4 इसमें जो gap add करेंगे, 8 तो 4 गुना हो जाएगी, 8 साल में, लेकिन पुच्छा है, 8 गुना तो दूबारा इसको 2 से गुना करोगे तो ये आजाएगी, 8 फिर यहाँ पर gap add करेंगे, यानि कि 12, तो 8 गुना हो जाएगी कितने साल में, 12 साल में ठीक है, तो ये सिर्फ आग को ध्यानक नहां है, यहाँ पर हम multiply करेंगे, ना कि gap add करेंगे इसका कितना गुना हुई है, ये गुना, ठीक है, स्टार्टिंग वाला देखना सिर्फ कितना गुना हुई है, दो गुना तो इस दो को गुना करते चले जाओगे जहाँ तक फुच्छा है, ठीक है नेक्स्ट कुशन करते हैं, नोट डाउन कर लीजी एक बार नेक्स्ट कुशन क्या है इनवर्ट टाइम्स, पी बिकम्स तेरा सो इकतीस एड़ दस परसेंट परेनम कमपाउंडिड एन्वली तो उसने बोला है, कि यदि पी एक हजार रुपे है अमाउंट है, एक तीन तीन एक, ठीक है तो आगर जो रेट है, वो दस परसेंट है कमपाउंडिड एन्वली, चकरवर्दी ब्याज है तो कितने समय में होगा, टाइम बताना है आपको ठीक है, क्या बताना है, टाइम बताना है कि कितने समय में ये इतनी रासी हो जाएगे स्टार्ट करते हैं, वही एज इकोईल टू, पी, वन प्लस आर ओवर हन्डर्ड टी, तो टाइम निकालना है, तो यही फॉर्मला होता है, स्याइ का, अमाउंट कितना होगी है, एक 3, 3, 1, P कितना है, 1,000 वन प्लस आर कितना है, 10 बटे 100, आपको टाइम निकालना है, ठीक है 1, 0 से 1, 0, इसको इधर लिख लो, 1, 3, 3, 1 एक बटे 1000 यह आपका क्या जैगा böste 30 एक प्लश एक 50-10 को आप एड करोगे तो यहाजएगा ग्यारा बड़े 10 की पावर है तो इसको भी 11 पटे 10 की पावर में ही लिखना हो गारें तो एक 1331 क्यूं होता है 11 गार और 1000 क्यूं होता है दस का तो 11 पटे 10 की पावर इसको मैं 3 लिख सकता हूं और इधर क्या हो जएगा 11 ранव mission 10 ती ठीक है तो इस वाली साइड को इसी फोर में आपको लिख न होता है ठीक है आप देखिए equal का sign है और दोनों तरफ बे सेम है equal का sign है दोनों तरफ बे सेम है तो उपर वाली value भी क्या हो जाए कि equal यानि कि T कितना है तीन साथ ठीक है T कितना हैगा तीन साथ ठीक है इस तरह से आप question करेंगे एक और note down कर लीजिएगा बात हो बतानी जो चकरवर्दी ब्याज है आपका वो वार्षिक हो तो ब्याज आपका होता है मानलीजी 10% है और time आप मानलीजी 2 साल है ठीक है जब आपको बोले वो एन वली है यदि आपको वो बोले semi-annualी ठीक है जो ब्याज है आपका अर्दवासिक है तो यह जब भी आपको इस तरह से बोले तो आप क्या करेंगे अर्दवासिक केकेस में R को तो आप भाग कर देंगे 2 से और time को क्या कर देंगे दुगना ठीक है अर्दवासिक semi-annually बोले ठीक है यदि आपको बोले वो quarterly ठीक है तीमाही है quarterly है तो क्या बोले करेंगे आप rate को 4 से भाग करेंगे और आप इसको क्या करेंगे time को 4 से क्या है एक compound interest बताना है आपको 5000 रुपे पर ठीक है 5000 रुपे पर चकरवर्दी ब्याज बताना है तीन साल में 10% ब्याज की दर से ठीक है चकरवर्दी ब्याज बताना है कितने रुपे पर 5000 रुपे पर तीन साल में 10% चकरवर्दी वार्षिक दर की ठीक है दस परसेंट है आपका CI बताना है आपको तीनों चीज आपको गिवन है अब आप इस question को basic से करेंगे तो थोड़ा लंबा पड़ेगा र कैल्कुलेटिव भी होगा तो जब कभी भी आपको ध्यान करना no down कर लीजिए P पुछे, A पुछे और CI पुछे इन तीनों चीज़ों में से कोई भी एक चीज पुछे तो जो मेथड हम apply करेंगे अब ये method आप use करेंगे ठीक है P पुछे, A पुछे, CI पुछे तो जो मेथड हम apply कर रहे हैं ये method आप apply कर सकते हैं देखिए जो rate है वो क्या है आपका, एक बटा दस, क्या है एक बटा दस, मतलब क्या है 10 रुपे पर एक ब्याज लग रहा है, 10 रुपे पर क्या लग रहा है, एक ब्याज लग रहा है, वो time कितना है, 3 साल, ठीक है 10 रुपे पर 1 ब्याज लगा तो कितना हो गया 11 पहले सार अब सेम दूसरे साल भी होगा 10 पर 1 ब्याज लगेगा जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसे ही करना है आपको तीसरे साल भी क्या होगा 10 पर 1 ब्याज लगेगा 11 ठीक है rate आप का मतलब क्या है 10 परसेंट वार्सिक है 10 परसेंट का मतलब क्या है 10 बटे 100 परसेंटेज हटाएंगे 10 से 10 एक परटा 10 नीचे क्या है यानि कि 10 पर 1 ब्याज लग रहा है यानि कि 10 एक ब्याज लग कर कितना हो रहा है 11 एक साल में तो rate का मतलब यह होता है तो पहले साल भी यही होता है, दूसरे साल भी यही होता है, तीसरे साल भी यही होता है, ठीक है, जितना टाइम है, उतने टाइम बार आप लिख देंगे, यदि दो साल है तो सिर्फ दो बार लिखेंगे, चार साल है तो एक बार लिख देंगे, अब आप क्या करेंगे, इन तो दोन्हों का डिफ्रेंस आपको क्या देगा CI क्या देगा चकरवर्दी ब्याज यही तो होता है चकरवर्दी ब्याज amount में से आप P घटा दे अब आपको given कितना है 5000 P आपको given है आपके coding तो आया 1000 तो given कितना है 5000 तो इसको 5000 बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा 5 से गुना अब इसको 5 से गुना किया है पुछा था उसने CI तो CI कितना आया? 331 आपके एकोडिंग आया 331 इसको 5 से गुना किया है तो इसको भी क्या करो? 5 से गुना कर दो तो ये कितना आ जाएगा आपका 1655 ठीक है? 5 5 तिये 15 1655 आपका CI आ जाएगा यदि amount पूछता तो इसको भी क्या करते? 5 से गुना करते क्योंकि इसको 5 से गुना किया है तो इस तरह से आप करेंगे इन तीनों चीज में से आपसे कोई भी एक चीज पूछ ले तो ये वाला method आप apply कर सकते है very simple method है आपका ये आप फोर्मुले से जाएंगे तो थोड़ा लंबा पढ़ सकता है आपको ये कोईशन ठीक है? आगे चलें नेक्स कोईशन करते हैं इस वीडियो को जयदा से जयदा जरूर शेयर कर दीजीगा आपक से यही रिक्वेस्ट है नेक्स कोईशन करते हैं क्या गीवन है इफ दा अमाउंट इज जो अमाउंट है वो है तीन सही तीन बटे आठ गुना है पी का ठीक है? कितने साल में हो जाता है वो? तीन साल में हो जाता है ठीक है? तो आपको बताना है रेट ओफ इंट्रेस्ट क्या होगा? ठीक है तो rate of interest आपको बताना है क्या होगा तीन साल में compounded चक्रवर्दी ब्याज की दर्शे ये इतना हो जाता है तो rate बताना है आपको क्या होगा very simple है ये तो आप formula से कर लेंगे आर्टिया 24, 17, 27 बटे 8 ठीक है इसको पहले fraction अटाएंगे तो direct formula यूज कर लेंगे a is equal to p 1 plus r over 100 जब आपको लगता है कि formula से आप जल्दी कर सकते हैं तो formula apply करें जब आपको लगता है कि formula में time लगेगा अब आप एक बात बताएंगे इस तरह से value आ गई है पर आर की कुछ 25, 28, 26 उसका cube ठीक है तो cube करने में ही time लगेगा तो आप जो previous question करवाया था उस method से आप जाएंगे ठीक है amount कितना है 27 बटे 8 हो गया p का तो p 1 plus r आपको निकालना है बटे 100 time कितना है 3, 7 अब p से p कट गया ठीक है आप इसको क्या करेंगे इसी form में बनाएंगे ठीक है cube की form में तो 27 और 28 का cube हो सकता है 3 और 2 का cube ठीक है यदि power है तो इसको power same बनाओ base equate कर दो यदि base same है तो power को equate कर दो ठीक है 1 plus r over 100 cube अब power equal है तो base आपके क्या हो जाएंगे equal यानि कि 3 बटा 2 is equal to 1 plus r over 100 तो यह आपको हो जाएगा 3 बटा 2 minus 1 r बटे 100 तो यह कितना आजाएगा 1 बटा 2 r बटा 100 तो यह 5 50 से कटेगा तो rate आगया आपका 50% ठीक है यह समें तो आपको सिरफ calculation करनी थी 50% ठीक है note down कीजिए next question करते हैं यह तो सिरफ calculation वाला था next जो question है आपका प्रिंसिपल प्रिंसिपल ओफ 10 हजार after 2 year compounded annually क्या गिवन है आपका पी आपको गिवन है 10 हजार अब आप देखे इस तरह का question आप कैसे करेंगे after 2 year compounded annually the rate of being the rate of interest being 10% पहले साल जो rate है वो कितना है 10 और दूसरे साल जो rate है ब्याज है वो कितना है 12% है तो 2 साल में amount की रासी कितनी होगी मिसरधन क्या हो जाएगा मिसरधन बताना है आपको कितना हो जाएगा अब आप इस question को same एक तो formula से कर सकते हैं कैसे A is equal to P 1 plus R over 100 जब आपकी rate of interest अलग-अलग हो तो इस तरह से आप करेंगे ठीक है R over 100 3 1 ठीक है अलग-अलग लिखेंगे तो यदि आप formula से करें तो P रासी है आपकी कितनी 10,000 1 plus R पहले साल का कितना है एक साल का है दूसरे साल कितना है 12 1 plus 12 वटे 100 एक ही साल है इसका भी तो इनको गुना करेंगे तो आपका amount आजाएगा ठीक है या फिर जो method आभी मैंने बताया था कौन से वाला पहला साल 10% है 10% का मतलब एक बटा 10 यानि कि 10 पर एक ब्याज लग रहा है कितना हो जा रहा है 11 पहले साल ठीक है और दूसरे साल क्या हो रहा है 12% ब्याज है दूसरे साल क्या है 12% ब्याज है तो 12% का मतलब क्या है बारा परसेंट का मतलब क्या है बारा बटे सो यानि कि सो पर बारा ब्याज लग रहा है सो का 112 हो रहा है या फिर इसको और सोटा कर सकते हो चार तिया चार पत्चिस यानि कि तीन बटे पत्चिस पर तीन ब्याज लग रहा है दूसरे साल तो यानि कि पत्चिस पर तीन ब्याज लग रहा है तो कितना हो रहा है ये 28 हो रहा है तो अब आपको कुछ नहीं करना पहला साल आ गया दूसरा साल आ गया अब इनको गुना करना है तो इ किसे गुना करोगे 288 तो ये कितना हो जाएगा आठ 308 तो यह आपका पी आगया यह आप का Ấ या पूच्छी क्या है अपके पूच्छा है क्या पूच्छा इसमें से ब्लिटेश इसो को दस हचार कैसे